दोस्तों, Angioplasty का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। इसकी जो आजकल लेटेस्ट चल रही है उसको stent बोलते हैं। और ये stent का ट्रीटमेंट आज जितने भी heart के हॉस्पिटल उनका ब्रेड एंड बटर हो गया, मतलब अर्निंग का मेन सोर्स हो गया है। और ये एक अजीब सा बात है कि stent को प्रमोट किया जाता है हॉस्पिटल में, जबकि एक रिसर्च के बारे में आज आपको बताऊंगा जो बता रहा है कि stent लगाओ या ना लगाओ कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अगर आप दवाइयाँ और lifestyle ठीक से करते हैं तो stent की ज़रूरत ही नहीं है। और ये ट्रायल आपको सुनना है और लोगों को सुनाना है, इस बात को आप याद रखिएगा। अगर कोई आदमी इमरजेंसी में stent लग जाए बात अलग है, पर जो आदमी 10, 20, 50 कदम घूम सकता है, जिसको हम लोग बोलते हैं stable angina, जिनको मालूम है थोड़ा स्पीड लूँगा तब दिक्कत होगा, या टीएमटी पॉजिटिव आई है, ऐसे लोगों की जिसकी heart अटैक अभी नहीं हुई है, उनको stent लगाना बेकार है। और ये ट्रायल जो है इसका नाम है COURAGE Trial. ये अमेरिका और Canada में 50 सेंटर में एक साथ करा गया और इसमें कोई 2287 पेशेंट्स को लिया गया जिनको stable angina है। Stable angina मतलब heart अटैक में नहीं है और घूम फिर सकते हैं, पर जहाँ स्पीड लेंगे तकलीफ होगा। ऐसा stable angina के पेशेंट्स लिए गए और उनको दो डिवीजन किया गया। एक को उन्होंने दवाइयाँ दिया पूरे तरीके से और एक तरफ उनको Angioplasty करने के लिए दिया। करीब 1150 पेशेंट दोनों तरफ रहे और इनको इन्होंने साढ़े चार साल तक फॉलो किया, जो लोग दवाई भी ले रहे हैं और जिन्होंने Angioplasty किया। और उसके बाद साढ़े चार साल बाद ये देखा जाता है कि दोनों में फ़र्क ये है कि दवाई वाले लोग उससे भी बढ़िया चल रहे हैं जो Angioplasty वाले हैं। क्या उन्होंने देखा कि उनकी जो मेन थी कि डेथ और हॉस्पिटलाइजेशन जो है वो 11.8% रही है जिन लोग दवाई लिया है, और 12.4% रही है जिन्होंने Angioplasty कराई है। मतलब Angioplasty जो है वो बेहतर नहीं है, दवाइयाँ is better, पर हॉस्पिटल को मालूम है कि दवाइयाँ दे देंगे तो उन्हें कुछ मिलना नहीं है, Angioplasty करो तो उसमें बहुत पैसे मिलते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो Angioplasty है इसमें जो stent लगती है ये बहुत कम पैसे में बनती है, ये कुछ दो चार हज़ार में बन जाती है। India में जो आज के दिन में सरकारी फिगर उससे पता चलता है कि India में stent इंपोर्ट होती है दस हज़ार बारह हज़ार में, और इसके ऊपर टैक्स दो तीन हज़ार लगता है और इसको बेचा जाता है तीस हज़ार में। पहले इसको बेचा जाता था दो लाख ढाई लाख तक में, पर सरकार ने जब से रूल बनाया तब सरकारी हॉस्पिटल तो ठीक, पर प्राइवेट हॉस्पिटल ने क्या किया, उन्होंने अलग कर दी। पहले करते थे stent की कॉस्ट है दो लाख और लगाने का तीस हज़ार, अब बोलते हैं, अ, stent का कॉस्ट है तीस हज़ार, लगाने का दो लाख। तो वो लोग तो दो लाख आपसे ले ही लेंगे stent लगाने का, पर stent लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। और ये ट्रायल का नाम है COURAGE Trial, जो 2007 में हुई है और ये New England Journal of Medicine में पब्लिश हुई है और इनके जो ऑथर थे उनका नाम है विलियम बोडेन। तो ये आपको याद रखना है और इसका नाम है clinical outcomes utilising revascularisation and aggressive drug evaluation. ये करेज का फुल फॉर्म है और ये स्टडी ने मेडिकल साइंस के सारे जो पुराने फंडे थे उसको चेंज कर दिया था कि Angioplasty करो या ना करो, अगर मरीज घूम फिर सकता है तो Angioplasty एकदम मत करो, दवाई से ही चलाओ। और इस बात को आपको याद रखना है और लोगों को बताना है। चलिए आज यहीं पे रोकते हैं, पर Angioplasty अगर आप घूमते फिरते हुए मरीज हैं तो Angioplasty एकदम ना कराएं, वो काम का नहीं है। उससे अच्छा आप दवाइयाँ और खान पीन रहन सहन पर लाइए। SAAOL heart के पेशेंट्स को यही करवाता है, दवाइयाँ और खान पीन रहन सहन। और मैंने देखा Angioplasty के होने के बाद भी लोग जो मेरे पास आते हैं वो भी इम्प्रूव कर जाते हैं। तो ये दोनों में आप कहीं पे कमी नहीं करिए। और कोई सीरियस पेशेंट हो तो उसके लिए हम लोग और भी ट्रीटमेंट चलाते हैं जिनका नाम है नेचुरल bypass डिटॉक्स ट्रीटमेंट। तो आप हमसे जुड़े रहिए और हमारे वेबसाइट में जाइए, हमारे वीडियोज़ heart के ऊपर जो उनको ज़रूर सुनिएगा और रिकमेंड करिएगा लोगों को। Thank you.